Hello students, welcome back in HORT 221 Production Technology for Fruits and Plantation Crops Lecture 4 Mango Part Second। अपना जो फर्स्ट पार्ट था उसमें अपने इसकी कल्टीवेशन जो Production Technology है, सोयल, क्लाइमेट, हार्वेस्टिंग तक कवर किया था। अब अपने आगे वाला जो टॉपिक है इसी का मैंगो का, जिसमें इसके फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर, इंसेक्ट पेस्ट और डिजीज़ के बारे में देखेंगे। Start this topic. Physiological disorders, जो इसके कायिक विकार होते हैं, किसी न्यूट्रिएंट की कमी के कारण, किसी आ, कीट के कारण, या कह लो कि कोई हार्मोन इम्बैलेंस के कारण, वो सारे के सारे फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स कहलाते हैं। वो अपने इस टॉपिक के अंदर कवर करेंगे। तो पहला है mango malformation. Maris was the first scientist to observe the mango malformation disease in India at Darbhanga, Bihar in 1891। जो मैरिस था, एक साइंटिस्ट था, वो उसने सबसे पहले बिहार के अंदर दरभंगा एक जगह का नाम है, वहाँ पे 1891 के अंदर इसे सबसे पहले ऑब्जर्व किया था। भाई उसने इसको खोजा था। अफेक्टेड कल्टीवार्स, जो सबसे ज़्यादा प्रभावित कल्टीवार्स हैं, बॉम्बे ग्रीन है, चौसा है, दशहरी है, लंगड़ा, जो सबसे ज़्यादा जिनमें मालफॉर्मेशन की समस्या रहती है वो वैरायटियां हैं बॉम्बे ग्रीन, चौसा, दशहरी और लंगड़ा। ठीक है, टोलरेंट वैरायटीज़ भी हैं कुछ जिनके अंदर ये समस्या कम रहती है या बहुत ही होती नहीं है, जैसे कृष्ण भोग है, कलेक्टर है, इसके अलावा लंगड़ा है, नीलम है, ये किस्में इनमें प्रॉब्लम ये नहीं आती। इसके बाद malformation is serious in north than in south. Malformation की जो समस्या है वो नॉर्थ इंडिया के अंदर ज़्यादा प्रभावी कह लो, ज़्यादा होती है, देखने को मिलती है, जबकि साउथ में ये समस्या कम है। It may result in loss of about 50 to 60% of the total crop, और जो कि लगभग लगभग 50 से 60% जो फसल है उसको लॉस करती है, उसका नुकसान होता है, मतलब जो भी फसल है उसका 50 से 60% तक लॉस हो जाता है। Two types of malformation. Malformation दो प्रकार की होती है, एक तो वेजिटेटिव मालफॉर्मेशन होती है, दूसरी होती है फ्लोरल। ठीक है, तो वेजिटेटिव मालफॉर्मेशन में क्या होता है, the vegetative malformation is generally affecting seedlings of young plant in which there is a swelling of bud and formation of small shoots with short internodes at the apical end. जो वेजिटेटिव मालफॉर्मेशन होती है, ज़्यादातर जो छोटे पौधे होते हैं, जब अभी उगा हुआ ही होता है, यंग होता है, ठीक है, उस समय ज़्यादातर देखने को मिलती है। उस समय जो कलियां होती हैं, जहाँ बड्स होती हैं, वो स्वेलिंग हो जाती है, वो सूज जाती हैं। इसके अलावा जो शाखाएं होती हैं वो स्मॉल रह जाती हैं, छोटी रह जाती हैं और उनके अंदर इंटरनोडल लेंथ और भी ज़्यादा छोटी हो जाती है एपिकल एंड की तरफ से, ठीक है, जो कि एक विचेस ब्रूम की तरह दिखाई देती है, मतलब भूतनी का झाड़ू कह लो, ठीक है, भूतनी के झाड़ू जैसी स्ट्रक्चर दिखाई देती है, ऊपर से पतली पतली शाखाएं कह लो, ठीक है, और नीचे उसका तना, ठीक, वैसी स्ट्रक्चर दिखाई देती है वेजिटेटिव मालफॉर्मेशन के अंदर, जनरली जंग प्लांट के अंदर दिखाई देती है। दूसरी होती है floral malformation. In floral malformation panicle become deform, axis become deform. जो फ्लोरल मालफॉर्मेशन है वो ज़्यादातर जो बड़े पेड़ होते हैं वहाँ पे ज़्यादातर देखने को मिलती है। इसमें जो आ, फू, फूल होता है, जहाँ कह लो कि पैनिकल होता है, पूरा गुच्छा होता है, ठीक है, जिसको पैनिकल कहा जाता है मैंगो के अंदर, तो वो पूरा का पूरा डिफॉर्म्ड हो जाता है, विकृत हो जाता है, ठीक है। उसके अंदर जो एक्सेस होते हैं यानी कि तने होते हैं वो भी शॉर्ट हो जाते हैं या डिफॉर्म्ड हो जाते हैं, ढंग से नहीं बनते, एक्सेस बिकम शॉर्ट हो जाते हैं। इसके अलावा rachis thick due to this inflorescence look like a cluster. जो रेचेज होती हैं यानी कि जहाँ पे फ्लावर लगे होते हैं उनके छोटे छोटे तने होते हैं जो साथ में जुड़ा रहता है फ्लावर के साथ, वो भी छोटे हो जाते हैं, जिसके कारण पूरा गुच्छा एक क्लस्टर कह लो कि एक इकट्ठा हुआ झुंड सा दिखाई देने लग जाता है, ठीक है। Malformed panicles have bigger flower than normal flower and are mostly male. जो मालफॉर्म फ्लावर या पैनिकल होता है उसके अंदर जो फ्लावर बनते हैं वो एक तो नॉर्मल ग्रोथ के नहीं बनते और बड़े बड़े फूल बनते हैं, कुछ बड़े बड़े फूल बन जाते हैं, कई कई बार इनमें पत्तियां भी दिखाई देने लग जाती हैं। वैसे वो पत्तियां एक्चुअल में पत्तियां ही होती हैं, वेजिटेटिव ग्रोथ होने लग जाती है बीच में तो, और कभी कभी उसमें जो फूल होते हैं वो थोड़े बड़े बड़े साइज़ के बन जाते हैं, तीन चार, वो जैसे ऐसे लगता है जैसे पत्तियाँ निकली हुई हैं, और उसमें से भी ज़्यादातर वो मेल होते हैं, उस पर फ्रूट सेटिंग नहीं होती, ठीक है, यानी कि इसमें जो हर्माफ्रोडाइट फ्लावर वो नहीं बनते, उसकी जगह मेल फ्लावर ज़्यादा बन जाते हैं। कुछ ऐसा दिखाई देता है जैसे पिक्चर में आपको गुच्छा दिखाई दे रहा है, कुछ ऐसा दिखाई देता है, ठीक है। उसके बाद है कॉजेज ऑफ मालफॉर्मेशन। कॉजेज मतलब कारण क्या है मालफॉर्मेशन होने के। इसमें आज तक वैसे कहने को मतलब ये है कि एक तरीके से ये नहीं कह सकते कि आप फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर ही है ये, ये बीमारी भी कह सकते हो इसको। इसको जो इंसेक्ट वाले या एंटोमोलॉजिस्ट होते हैं वो इसको इंसेक्ट के कारण काउंट करते हैं, जैसे मैंगो हॉपर है उसके कारण होती है, नहीं तो फंगस है फ्यूजेरियम मैनेलिफॉर्मी, इसके कारण जो पैथोलॉजिस्ट है वो इसके कारण कहते हैं, इसके कारण भी होती है। वैसे ये भी मान सकते हो कि इसके कारण भी होती है। कभी कभी वेक्टर रिपोर्टेड मैंगो हॉपर है, इंसेक्ट है, उसके कारण भी होती है। इसके अलावा एक्रोलॉजिकल, ठीक है, यानी कि माइट्स होती हैं उनके कारण, एक्रोलॉजिकल माइट्स के कारण, मैनी स्पीसीज ऑफ माइट्स जिसको मकड़ियाँ कहते हैं उनके कारण, जैसे अकेरिया मैंजीफेरी है, इसके अलावा चिलेटोगेनस ऑर्नेटस है, इसके बाद टाइफ्लोडोना डोमस रिडंडेंस है, ठीक है, इसके कारण। इसके अलावा फिजियोलॉजिकल एंड बायोकेमिकल कॉजेज, जो इसके फिजियोलॉजिकल अंदरूनी जो बदलाव होते हैं उसके कारण, जैसे कोई न्यूट्रिशनल डिस इम्बैलेंस हो जाता है कि भाई किसी पोषक तत्व की कमी हो गई पौधे के अंदर, उसके कारण हो सकता है। सोयल मॉइस्चर जो नमी है आ, कम है तो उसके कारण हो सकता है, ज़्यादा है तो भी उसके कारण भी हो सकता है, मतलब उस मॉइस्चर के कारण भी हो सकता है। इसके अलावा हार्मोनल बैलेंस है, जो हार्मोन उसमें पाए जाते हैं, जैसे ऑक्सीन, जिब्रेलिन, साइटोकिनिन, इसके कारण भी हो सकता है। या कोई इनहिबिटर है उसके कारण भी ये मालफॉर्मेशन हो सकता है। कंट्रोल मेजर्स, इसको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं कि भाई इसको कैसे रोका जा सकता है। पहला तो है इसका उपाय application of plant growth regulators first week of October and phenolic compounds, जैसे मतलब आप ग्रोथ रेगुलेटर्स या कुछ फेनोलिक कंपाउंड्स हैं उनको आप स्प्रे कर सकते हो, एप्लीकेशन कर सकते हो, उनका यूज़ कर सकते हो अक्टूबर के अंदर जब फ्लोर बड डिफ्रेंशिएशन होके होता है उसके बाद जस्ट बाद थोड़ी देर बाद ही, ठीक है। इसमें जैसे नेफ्थलिक एसिटिक एसिड है at the rate two hundred P P M, naphthalic acetic acid growth regulator है। इसके अलावा एथेरल इथेरल है, जिब्रेलिक एसिड है, इसके अलावा पेंटा सॉरी पैक्लोब्यूट्राजोल है, इसका आप छिड़काव कर सकते हो, पहला बचाव। तो दूसरा है use of antagonistics and anti malformants, कुछ एंटागोनिस्टिक और एंटी मालफॉर्मिस कंपाउंड्स भी होते हैं जिनका आप यूज़ कर सकते हो, जैसे ग्लूटाथियोन है, एस्कॉर्बिक एसिड है, सिल्वर नाइट्रेट है, इनका भी आप छिड़काव कर सकते हो। इसके अलावा एप्लीकेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स, जो आप न्यूट्रिएंट्स पौधों को देते हो उनका भी छिड़काव भी इसमें सहायक है। जैसे हाई एनपीके, यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश के साथ साथ ferrous sulphate F E S O four या फिर कोबाल्ट सल्फेट, इसका आप छिड़काव करोगे तो ये समस्या कम रहेगी। इसके अलावा pruning of malformed part 15 to 20 centimeter below the point of attachment and then spray the plant with mixture of Captan 0.2% plus Akar 0.1% और मैलाथियन 0.1%, एक इंसेक्टिसाइड, ठीक है। तो प्रूनिंग जो करते हैं, जैसे कोई आपके लग रहा है कि आपके उसमें आ, हो गया है मालफॉर्मेशन किसी पैनिकल के अंदर आपको लग रहा है कि आया हुआ है, तो उस पैनिकल को लगभग 15 से 20 सेंटीमीटर नीचे से, ठीक है, स्वस्थ भाग को 15 से 20 सेंटीमीटर साथ में काट देते हैं और उस जगह पे कैप्टॉन फंजीसाइड और अकर और एक पेस्टिसाइड फंजीसाइड सॉरी एक इंसेक्टिसाइड का उसके ऊपर गोल या लेप लगा देते हैं, ठीक है। इसके अलावा एप्लीकेशन ऑफ पेस्टिसाइड्स, इसके अलावा जो हॉपर है, मैंगो हॉपर के कारण अपने अगर लगता है कि अपने को मैंगो हॉपर के कारण है या किसी आ, और कारण से इंसेक्ट के कारण है, तो पैराथियोन कैल्थेन, कैराथेन, इनका आप छिड़काव कर सकते हो। इसके अलावा covering panicle with polythene film to rise the temperature around the panicle. इसके अलावा कभी-कभी क्या होता है कि जो पैनिकल होता है, गुच्छा होता है, उसको पॉलीथीन से कवर कर दिया जाए जिससे कि उसके अंदर का तापमान बढ़ जाए और जितने भी उसमें कोई इंसेक्ट है या कोई पैथोजन फंगस है वो ज़्यादा टेम्परेचर के कारण मर जाए, तो उसको कवर कर देते हैं, ठीक है, पॉलीथीन से। ये भी एक अच्छा उपाय है मालफॉर्मेशन से बचने के लिए। तो नेक्स्ट अपना जो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, मेजर फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर, जैसे फ्रूट ड्रॉप है, फलों का गिरना। Fruit drop is natural and is very high in mango, specially during mustard and pea stage first four week. यह मतलब जो आम के अंदर एक नेचुरल फिनोमिना है कि फ्रूट ड्रॉप होता है और बहुत ही ज़्यादा होता है जब वो मस्टर्ड स्टेज का होता है, सरसों के दाने जितना, मतलब अभी उसमें पोलिनेशन हुआ नहीं है, कई बार तो उसकी ओवेरी वैसे ही गिर जाती है। तो कभी-कभी क्या होता है कि पोलिनेशन हो चुका होता है और छोटे-छोटे बने हुए होते हैं तब, जहाँ फिर थोड़ा सा मटर के दाने जितना हो जाता है तब, यानी कि पहले जो चार वीक होते हैं तब ज़्यादातर फ्रूट ड्रॉप होता है आम के अंदर। कॉजेज ऑफ फ्रूट ड्रॉप, पहला कारण क्या हो सकता है? लैक ऑफ पोलिनेशन, मतलब उसमें पोलिनेशन ढंग से प्रोसेस पूरी नहीं हुई, पोलिनेशन नहीं हुआ, तो जितनी भी पोलिनेशन नहीं हुआ जिन फूलों के अंदर वो गिरेंगे, इसके कारण हो सकता है मस्टर्ड स्टेज पे, ठीक है। लो स्टिग्मेटिक रिसेप्टिविटी, स्टिग्मा की रिसेप्टिविटी नहीं थी, ठीक है, तो जितने भी फ्लावर थे जिनमें पोलिनेशन नहीं हुआ, सेम प्रोसेस प्रोसेस है जो ऊपर वाला कि लैक ऑफ पोलिनेशन, पोलिनेशन की कमी होना, उसमें पोलिनेशन ना होना किसी कारण से, किसी भी कारण से पोलिनेशन ना हो पाना, ठीक है, उसके कारण। या फिर स्टिग्मा थी उसकी रिसेप्टिविटी बहुत ही कम थी, बहुत कम टाइम तक थी, वैसे तो 72 हॉर्स तक रहती है, इसमें बहत्तर घंटे तक रहती है, पर इस कम हो, ठीक है, कभी-कभी कम भी होती है, टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो जल्दी सूख जाती है तो नहीं हो पाता। इसके अलावा डिफेक्टिव परफेक्ट फ्लावर्स, जो परफेक्ट फ्लावर हैं जिनमें मेल और फीमेल दोनों पार्ट पाए जाते हैं, परफेक्ट फ्लावर से मतलब बाइसेक्सुअल फ्लावर या हर्माफ्रोडाइट फ्लावर, वो डिफेक्टिव होना, यानी कि उसमें हो सकता है जहाँ तो जो स्टिग्मा है वो डिफेक्टिव हो, हो सकता है कि उसमें पोलन है वो डिफेक्टिव हो, स्टराइल हो, ठीक है, तो वो पोलिनेशन ना कर पाएँ, इनकम्पेबिलिटी पाई जाती है ना, वो प्रॉब्लम होना, ठीक है, इसके कारण भी हो सकता है। इसके अलावा पूरा pollen transfer due to insufficient pollinator, कभी-कभी क्या होता है कि जो पोलिनेटर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं होते, यानी कि ज़्यादातर मैंगो के अंदर क्रॉस पॉलिनेशन होता है, तो इसमें जो पोलिनेटर हैं वो अहम भूमिका निभाते हैं पोलिनेशन के अंदर। जो हाउस फ्लाइज होती हैं, गृह मक्खी, वो इसमें पोलिनेशन की तरह काम करती है। कभी-कभी क्या होता है कि एडवर्स क्लाइमेटिक कंडीशन होती है, बहुत ज़्यादा रेन आ रही होती है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा रहती है, तो क्लाउडी वेदर होता है, तो ऐसे जो एजेंट होते हैं वो भाग जाते हैं, वो पोलिनेशन नहीं कर पाते इस ऐसे मौसम के अंदर। तो उसके कारण भी वो जो फूल नहीं बने वो नीचे गिर जाते हैं मस्टर्ड स्टेज के ऊपर, ठीक है। इसके अलावा लैक ऑफ सॉइल मॉइस्चर, नमी कम होगी तो भी कई बार फूल झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं। इसके अलावा unfavourable climatic conditions like high temperature, wind, hailstorm, बहुत ज़्यादा तापमान होना, उसके कारण भी फल गिरने स्टार्ट हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा आंधियाँ चलना या कोई तूफान आना, उसके कारण भी फल गिर जाते हैं, फ्रूट ड्रॉप होता है। High incidence of disease like powdery mildew, anthracnose, अगर बहुत ज़्यादा मात कह लो कि बहुत ही ज़्यादा उनका प्रकोप रहता है पाउडरी मिल्ड्यू, ठीक है, चूर्नी फफूंद फफूंदी चूर्ण ऐसे कुछ करके है इसका नाम, तो पाउडरी मिल्ड्यू डिजीज़ है, इसके कारण भी कोई बीमारी का बहुत ज़्यादा अटैक है ये कह लो, तो उसके कारण भी कई बार ये समस्या आ जाती है, फ्लावर ड्रॉप होने, फ्रूट ड्रॉप होना स्टार्ट हो जाता है। या फिर डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीन, जो ऑक्सीन है जहाँ जिब्रेलिक एसिड है जहाँ साइटोकिनिन है, इसके अंदर ग्रोथ ग्रोथ हार्मोन्स के अंदर कमी आना इनकी, इसके कारण भी कभी-कभी फ्रूट ड्रॉप का कारण बनती है। Control measures, regular irrigation during the fruit setting to development stage. पहला तो कि जब से फ्रूट सेट हुआ है, पोलिनेशन स्टार्ट होने हुआ है, जहाँ एंथेसिस हुआ है, उसी टाइम से लेके फ्रूट के डेवलपमेंट तक पूरी तरह से मैच्योर जब तक तुड़ाई होती है तब तक उसमें रेगुलर इरिगेशन करना चाहिए, रेगुलर इंटरवल पे सिंचाई करनी चाहिए, मॉइस्चर कमी नहीं आनी चाहिए। इसके अलावा application of PGR like naphthalic acetic acid at 25 ppm और जहाँ फिर two four D at ten to fifteen P P M, या फिर two four five T at twenty P P M during P stage. जब पी स्टेज होती है, मटर जितने दाने जितना फल लगा हुआ होता है, उस समय नेप्थलिक एसिटिक एसिड का या फिर टू फोर डी का या टू फोर फाइव टी का छिड़काव करना चाहिए। ये भी फलों को जो रिटेंशन होती है इसकी जुड़ाव होता है वो मजबूत करता है। इसके अलावा spraying of urea zero two percent also beneficial. इसके अलावा अगर आपने यूरिया का स्प्रे करते हैं, ठीक है, एक फर्टिलाइज़र, ठीक है, यूरिया नैप जो नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र, उसका छिड़काव करते हैं गोल कर दो परसेंट का, तो वो भी काफ़ी हेल्पफुल रहता है, बेनिफिशियल रहता है। इसके अलावा अल्टरनेट बेयरिंग, जहाँ इसको कभी-कभी बाइनियल बेयरिंग भी बोल देते हैं, अल्टरनेट एकांतर फलन, ठीक है, biennial bearing also known as alternate bearing भी कह देते हैं, एकांतर फलन अपने हिंदी में कहते हैं, जो मतलब एक साल फल आना और एक साल फल न लगना, जहाँ एक साल फल आना और दूसरे साल बहुत ही कम मात्रा में फल का लगना, इसे अपने एकांतर फलन कहते हैं। ये तो वैसे जो ज़्यादातर नॉर्थ इंडियन वैरायटीज़ हैं इनके अंदर एक आ, ये कह लो कि इसकी प्रोसेस ही ऐसी रहती है जिससे कि ये एक साल फ्लावर बड बनाती हैं और दूसरे साल वेजिटेटिव ग्रोथ करती हैं।
ठीक है, पर कुछ हद तक इन इस प्रॉब्लम से को सॉल्व किया जा सकता है, इसको नियंत्रित किया जा सकता है। तो जिस साल फ्लावरिंग होती है उसे ऑन ईयर कहते हैं, और जिस साल फ्लावरिंग नहीं होती, जब फ्रूट बहुत ही कम मात्रा में लगते हैं, उसे ऑफ सीजन कहते हैं। ठीक है, याद रखना इस शब्द को, ऑन ईयर जिस साल फल आते हैं और ऑफ ईयर जिस साल फल नहीं आते। ठीक है, अल्टरनेट बेयरिंग मतलब एक साल फल आना और एक साल फल नहीं आना, इस चीज़ को अल्टरनेट बेयरिंग, बाइनियल बेयरिंग हैबिट भी कह देते हैं, पौधे की होती है। ठीक है, बहुत से पौधों की बाइनियल बेयरिंग की हैबिट होती है, अल्टरनेट बेयरिंग की और भी पौधों की है, तो इसे कहते हैं। ठीक है, उसके बाद कॉजेज़, कारण क्या हो सकते हैं कि वैसे तो ये एक तरीके से पौधों के अंदर अपना कह लो कि फिनोमिना या जो नॉर्थ इंडियन वैरायटीज़ है उनका, पर फिर भी कुछ और भी कारण हो सकते हैं, जैसे climatic condition, adverse climatic conditions are high temperature to low temperature, frost, high wind, hail storm. इसके कारण भी कभी-कभी क्या होता है कि अल्टरनेट बेयरिंग के अंदर आ जाता है, मतलब उस साल फल नहीं आते, मतलब फल आने थे उस टाइम, ऑन ईयर था उस टाइम, क्या हुआ कि एडवर्स क्लाइमेटिक कंडीशन हो गई, बहुत ज़्यादा तापमान बढ़ गया एकदम से, सारे के सारे फ्रूट ड्रॉप हो गए आपके, तो एकांतर फलन जैसी समस्या आ गई, फल आपका ऑर्चार्ड में फलन नहीं हुआ। ठीक है, अनफ्रूटफुल वाली जो समस्या थी वो वाली सेम कंडीशन आ गई। इसके अलावा बहुत कम तापमान के कारण भी कई बार फल झड़ जाते हैं, ज़्यादा पाला पड़ने के कारण भी फल गिर जाते हैं, हाई बहुत ज़्यादा विंड है, बहुत ज़्यादा आंधियाँ चल रही हैं, उसके कारण, तूफान के कारण भी फल गिर जाते हैं और एकांतर फलन जैसी समस्या उत्पन्न हो जाती है। इसके अलावा age and size of shoot, जो ज़्यादातर जब ऑन ईयर होता है तो जो भी मैच्योर है या फिर कोई भी शूट है वो फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन करती है, मतलब उसमें फ्लावर बड का इंडक्शन होता है, मतलब फ्लावर बड बनती हैं ऐसी शाखाओं के अंदर। ठीक है, एज भी इसमें मैटर करती है कुछ हद तक, क्योंकि जो आ, आम के अंदर ग्रोथ, जो पुरानी ग्रोथ होती है पिछले साल की, उसी के ऊपर ज़्यादातर फ्लावरिंग होती है। ठीक है, ज़्यादातर फ्लावरिंग जो पुरानी पिछले साल की ग्रोथ होती है उसी पे होती है, और नई लेटेस्ट ग्रोथ के ऊपर कभी भी आम के अंदर फ्लावरिंग नहीं देखने को मिलेगी। सी एन रेशियो, इसके अलावा कार्बन और नाइट्रोजन या कार्बोहाइड्रेट और नाइट्रोजन का रेशियो, ज़्यादातर जो कार्बन और नाइट्रोजन का फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण रोल रहता है कार्बन और नाइट्रोजन के अनुपात के अंदर, यानी कि जब नाइट्रोजन और अधिक मात्रा में होती है और कार्बोहाइड्रेट भी काफ़ी ठीक मात्रा में बैलेंस होता है उन दोनों का, तो फ्लावर बड बहुत ज़्यादा मात्रा में लगती हैं। और जब नाइट्रोजन कम मात्रा में होती है और आपका जो सफिशिएंट मात्रा में होता है कार्बोहाइड्रेट, नाइट्रोजन ज़्यादा, सॉरी नाइट्रोजन भी कम और कार्बोहाइड्रेट भी कम मात्रा में होता है, तो फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन नहीं होता, ओनली कुछ मात्रा में वेजिटेटिव ग्रोथ होती है, ठीक है। और इसके अलावा हार्मोनल बैलेंस भी हो सकता है। Higher level of auxin and inhibitors like substance and lower level of gibberellins like substance were found to be vital for a flowering shoot. Flowering shoot या फ्लावर बड डिफरेंशिएशन या कह लो कि फ्लावर की कलियों को बनने के लिए ऑक्सिन और कुछ इनहिबिटर जो कि ग्रोथ को रोकते हैं, या फिर ये कह लो कि जिब्रेलिक जैसे सब्सटेंस की कमी हो तो फ्लावर बड कलियां ज़्यादा बनती हैं, ठीक है। तो ऐसा होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं रहता, इसके उल्टा रहता है विपरीत, तो आपका जो ऑर्चार्ड है अनफ्रूटफुल रह जाएगा, यानी कि उस साल वो ऑफ सीजन ऑफ ईयर में रहेगा, ठीक है। Control measure, proper uptake and scientific maintenance of orchard. Proper uptake यानी कि उसका सॉरी अपकीप, अपटेक अपकीप यानी कि ऑर्चार्ड है जो आपका, उसको साइंटिफिक तरीके से मेंटेन करना चाहिए। उसमें जब भी पानी की ज़रूरत है, जितने खाद की देने की ज़रूरत है, टाइमली सब कुछ देना चाहिए। कोई पेस्टिसाइड, कोई ग्रोथ रेगुलेटर की छिड़काव करना है वो टाइमली करना चाहिए। इसके अलावा डी ब्लॉसमिंग इन ईयर, इसके अलावा जो डी ब्लॉसमिंग की जाती है ऑन ईयर के अंदर, मतलब बहुत ज़्यादा फलन होता है एक साल तो दूसरे साल बिल्कुल कम होता है, जहाँ होता ही नहीं है, तो उसको रेगुलेट करने के लिए डी ब्लॉसमिंग की जाती है। मतलब बहुत ज़्यादा फूल लग गए तो उन फूलों को कुछ मात्रा में तोड़ दिया जाता है। इसको आप एक प्रोसेस, एक और इसके लिए टर्म यूज़ कर सकते हो, थिनिंग, मतलब ठीक है, थिनिंग करते हैं। जो ज़्यादा फ्लावर हैं उनको कम कर दिया जाता है ग्रोथ रेगुलेटर्स के यूज़ करके, उसको तोड़ दिया जाता है, ठीक है। ग्रोथ रेगुलेटर उसको कम कर देता है, ज़्यादा फलन को कम कर देता है। Naphthalic acetic acid, two four D, ऐसे बहुत से ग्रोथ रेगुलेटर यूज़ किए जाते हैं डी ब्लॉसमिंग के अंदर। इसके अलावा smudging and chemical regulator like application of ethrel, ठीक है, टू क्लोरो इथेन फॉस्फोनिक एसिड या फिर penbutrazole ten gram per tree, spraying of one to two percent K N O potassium nitrate, six to eight percent calcium nitrate etcetera. इसके अलावा कुछ केमिकल जैसे अपने धुआं देते हैं, किसी चीज़ की धुनी देते हैं, सेम वो प्रोसेस की जा सकती है, या कुछ ग्रोथ रेगुलेटर का स्प्रे किया जा सकता है, जैसे एथेरल है, पेट्रा सॉरी पैक्लोब्यूट्राजोल है। इसके अलावा आप पोटेशियम नाइट्रेट का भी स्प्रे कर सकते हो, कैल्शियम नाइट्रेट का भी स्प्रे काफ़ी लाभदायक रहता है। Pruning, pruning the fruited shoots and opening tree top properly, जो जिन पे फ्रूट लगा हुआ आता है उनकी प्रूनिंग करना उन फ्रूट की, और इसके साथ ट्री को ओपन करना ऊपर से, जिससे कि उसके पूरे भाग तक लाइट पहुंच सके, तो ये करना भी इस समस्या का एक समाधान है। इसके अलावा growing regul growing regular bearing cultivars, जो भी कल्टीवार रेगुलर बेयरिंग में आती है, मैंने कहा था कि नॉर्थ इंडियन वैरायटी है जैसे दशहरी, लंगड़ा, चौसा, इनमें ज़्यादातर समस्या रहती है। तो ऐसी वैरायटी को छोड़कर ऐसी वैरायटी उगाओ जो रेगुलर बेयरिंग में आती हो, जैसे बेंगलोर है, रोमानी है, नीलम है, ऑलमोस्ट ऑल हाइब्रिड्स जितनी भी हैं, अमरपाली, सिंधु और जितनी भी हैं, ठीक है, वो किस्में आप उगा सकते हो, वो रेगुलर बेयरिंग में रहती हैं। नेक्स्ट है black tip. Black tip common in Uttar Pradesh. Black tip ज़्यादातर जो समस्या है नॉर्थ इंडिया के अंदर देखने को मिलेगी वैसे तो मेनली, क्योंकि उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार, वेस्ट बंगाल के अंदर ये समस्या देखने को मिलती है, जहाँ पे ईंट बनाने वाले भट्टे बहुत ज़्यादा मात्रा में हैं, उन क्षेत्रों में देखने को मिलेगी, ठीक है। Physiological disorder causing distal end of fruit to become black and hard. जो डिस्टल एंड होता है, जहाँ जो चोंच वाला भाग होता है आम का, ठीक है, चोंच होती है, नीचे जो सिरा रहता है आम का, एक साइड से तो पेड़ के साथ अटैच रहता है, नीचे वाला भाग काले रंग का हो जाता है और हार्ड हो जाता है, कठोर हो जाता है, वहाँ पे एक धब्बा बनता है और कठोर हो जाता है, ठीक है। फ्रूट राइप प्री मैच्योरली, और पकने से पूर्व ही, मतलब वो पूरा अपना साइज लेगा उससे पहले ही भी वो राइप हो जाता है, पक जाता है, धब्बा बन के और पक जाता है, वो पीला पड़ना स्टार्ट हो जाता है आम। और कारण क्या है, causes, where bricks kilns are located near to mango orchard, मतलब जो ईंट वाले भट्टे होते हैं उनकी जो चिमनियां हैं वो जितनी नज़दीक है मैंगो ऑर्चार्ड के, वहाँ पे ये समस्या ज़्यादातर देखने को मिलती है। Polluted atmosphere with smoke of brick kiln, carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, acetylene cause this disorder. जो पोल्यूटेड एटमॉस्फेयर है, जो वातावरण पोल्यूटेड वातावरण है जिसके अंदर बहुत सी गैसें जो कि भट्टों से निकली हुई हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड है, भले ही कार्बन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है या एसीटोन है, ये इस बीमारी या इस फिजियोलॉजी डिसऑर्डर के लिए उत्तरदायी होती हैं, मतलब इनके कारण ये फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है। कंट्रोल क्या है, पहला तो allow bricks kilns at a distance of at least 1.6 kilometre in the east and west. पूरब और पश्चिम के अंदर जो डिस्टेंस रखना चाहिए जो आपका ईंट भट्टा है उससे, या कह लो कि अगर आपने ऑर्चार्ड पहले लगाया तो ऑर्चार्ड आपका कम से कम एक वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर यानी कि एक पॉइंट छः किलोमीटर कम से कम पूरब और पश्चिम की साइड, ठीक है, पूरब और पश्चिम की साइड अगर भट्टा है तो इतनी दूरी पर होना चाहिए एक पॉइंट छः, ठीक है, किलोमीटर। और अगर नॉर्थ और साउथ की जो डायरेक्शन है ऑर्चार्ड की, उस साइड से ईंट भट्टा लगभग आठ किलोमीटर, पॉइंट आठ किलोमीटर दूर होना चाहिए, ठीक है।
नॉर्थ यानी कि उत्तर और दक्षिण की साइड से भी। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितनी दूरी पर होना चाहिए और किस डायरेक्शन में, ऐसे डायरेक्शन भी पूछता है तो थोड़ा याद रखना। 1.6 ईस्ट और वेस्ट, 0.8 किलोमीटर नॉर्थ और साउथ, और चार्ट से दूर होना चाहिए। इसके अलावा इंक्रीज द चिमनी हाइट, जो उनका ईंट भट्टों की चिमनी होती है उसकी भी आप हाइट अगर बढ़ जाती है 15 से 18 मीटर के कम से कम रखनी चाहिए, जिससे कि वो जो गैसें हैं वो नीचे ना आएँ और चार्ट के अंदर ना फैलें, ठीक है। इसके अलावा spraying borax 0.6% from fruit set at 10 to 15 days interval control this Punjab, UP, Bihar और वेस्ट बंगाल के अंदर इससे कंट्रोल किया जा सकता है। या फिर बोरेक्स 0.6% का स्प्रे करो जब फ्रूट सेट होता है उस समय दस से पंद्रह दिनों के अंतराल पर, ठीक है, दस से पंद्रह दिनों के अंतराल पर अगर आपने बोरेक्स का स्प्रे छिड़काव करते हैं फ्रूट सेट के समय तो भी इससे ये कंट्रोल हो जाता है। लीफ स्कॉर्च, ठीक है, next physiological disorder leaf scorch. Particularly old mango leaves show scorching at the tips and margins. जो पुरानी पत्तियां होती हैं आम की, वो उनमें जो पत्ते के किनारे होते हैं और या फिर मार्जिन होते हैं या किनारे सॉरी और टिप होती है, वहाँ से पत्ती जलना स्टार्ट कर देती है, ठीक है, ब्राउन कलर की हो जाती है, कह लो जल जाती है एक तरीके से। Affected leaf fall down fallen down and the tree vigour and yield are reduced. पत्तियां उसकी जो पौधे की होती हैं वो स्कॉर्च होकर गिरना स्टार्ट हो जाती हैं, जिससे कि पौधे की जो वृद्धि होती है वो भी रुक जाती है और उपज में भी प्रभाव पड़ता है, उपज भी कम हो जाती है, ठीक है। पिक्चर में शो हो रहा होगा पत्तियां किनारों से जल जाती हैं, जैसे वो ब्राउन कलर की हो जाती हैं। फिर causes excess of chloride ions which render potash unavailable. अधिक मात्रा में क्लोराइड आयन का होना जो कि पोटाश को अनअवेलेबल बना देता है। बहुत ज़्यादा मात्रा में मिट्टी में अंदर अगर क्लोराइड की मात्रा ज़्यादा है, क्लोराइड आयन ज़्यादा है, तो पोटेश की अनअवेलेबल हो जाता है, पौधे को नहीं मिल पाता, उसके कारण भी हो सकता है। इसके अलावा leaf scorch common in saline soil, जो सेलाइन मिट्टी होती है, ठीक है, उसमें क्लोराइड आयन ज़्यादा होता है, ये समस्या पोटाश वाली उसमें भी रहती है। Where brackish water is used for irrigation, जहाँ पे जहाँ गंदा पानी कह लो, जहाँ खारा पानी यूज़ होता है, वहाँ पे भी ये समस्या आ जाती है। और where M O P potassium chloride is used for potassium, जहाँ पे क्लोराइड मतलब एम ओ पी यूज़ करते हैं, पोटेशियम क्लोराइड को पोटाशिक फर्टिलाइज़र के रूप में पौधों को देते हैं, वहाँ पे ये समस्या रहती है एम ओ पी, ठीक है, पोटेशियम क्लोराइड, क्लोराइड आयन कहने का मतलब हानिकारक है इसके लिए। कंट्रोल मेजर है अप्लाई पोटेशियम सल्फेट, मतलब पोटेशियम क्लोराइड की जगह पोटेशियम सल्फेट को यूज़ करो। इसके अलावा avoid planting on saline soil, जो सेलाइन मिट्टी है वहाँ पे ऑर्चार्ड कभी भी मत लगाओ। इसके अलावा avoid brackish water for irrigation, irrigation के लिए जो खारा पानी होता है, ठीक है, उसका यूज़ ना करो।
जिसमें क्लोराइड आयन ज़्यादा है। इसके अलावा spongy tissue, next physiological disorder, बहुत ही कॉमन डिसऑर्डर और साउथ इंडिया का है। Where serious in Maharashtra, Karnataka, Gujarat and AP. ठीक है, महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात में ये समस्या बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। Modified as a non edible sour yellowish and sponge like patch with और without air pocket developing in the fruit during ripening. जो नॉन एडिबल कह लो, एक तरीके से ना खाने वाला, जिसको खाया ना जा सकता हो, खट्टा और येलो कलर का, खट्टा मतलब खाने में खट्टा और येलो पीले रंग का एक स्पंज जैसी स्ट्रक्चर पल्प के अंदर बन जाती है, जिसमें एयर पॉकेट यानी कि उसमें एक खाली जगह भी थोड़ी सी रह सकती है। आम के अंदर अगर अंदर से काटा जाए ना तो अंदर से वो थोड़ा सा एक गुद जैसी या कह लो कि एक स्पंज जैसी आपको दिखाई देगा। ठीक है, गद्देदार थोड़ी सी स्पंजी सी स्ट्रक्चर दिखाई देगी। वो बीच में से अगर उसको देखा जाए तो वो हो सकता है कि खाली हो, हो सकता है वो पूरी की पूरी भरी हुई हो। डेवलप हो जाती है जब वो फल पक रहा होता है, उस समय राइप हो रहा होता है, उस समय बनती है। ठीक है, कच्चे फल के अंदर नहीं, जहाँ फिर मैच्योर फल है उसके अंदर नहीं, जब वो राइप होता है, पकता है, उस समय बनती है। रिमेनिंग स्मॉल और involving the whole fruit pulp, जो कि उस छोटे साइज में भी रह सकती है और पूरी की पूरी पल्प को भी कवर कर सकती है। ज़रूरी नहीं कि वो छोटी सी गांठ सी बन के रह जाए, वो पूरे फल को भी कवर कर सकती है। Affected fruit have a bad odour and become inferior quality. जो पक ऐसा फल होता है उसको काटा दे जाए तो उसमें से गंदी स्मेल आती है, ठीक है, और इंफीरियर क्वालिटी का फल होता है वो। Alphonso variety is more prone to this malady. जो ये समस्या है, जहाँ ये विकार है, इससे अल्फेंजो वैरायटी है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होती है spongy tissue से। ठीक है, इस कॉजेज़ क्या है, कारण क्या हो सकते हैं, इस पिक्चर में आपको दिखाई भी दे रहा होगा, कई बार आपको देखने को मिला भी होगा, कई आम की वैरायटियों के अंदर आम खाते टाइम आपको एक गांठ जैसी स्ट्रक्चर दिखाई दे दी होगी, वो उसी को आ, ये कहते हैं spongy tissue कहते हैं। ठीक है, आम के अंदर आती है, एक गांठ सी दिखाई देती है जो आपके मेन गुठली होती है उसके साथ चिपकी हुई कह लो, जहाँ ऊपर वाली जो छिलका रहता है उसके साथ चिपकी हुई दिखाई देती है। हाई टेम्परेचर कारण हो सकता है, जहाँ जो सोलर रेडिएशन सीधी ज़मीन पे पड़ती है, जिसके कारण ज़मीन का तापमान बढ़ जाता है और जो पौधा उस हीट को खींचता है अपने अंदर और वहाँ से जो फ्लक्स बनती है वो फल के अंदर इकट्ठी हो जाती है। ठीक है, फ्लक्स के रूप में इकट्ठी हो जाती है, जिससे कि ये फल ऐसे हो जाते हैं। इसके अलावा exposing the sunlight after harvest, मतलब जो फल है उसको तोड़ लिया आपने, हार्वेस्ट कर लिया, उसके बाद आपने उसको सीधा लाइट धूप के अंदर रख दिया, तो इसके कारण भी ये समस्या हो सकती है। रेमेडियल मेजर्स हैं जो बचाव के लिए तो protect the mango orchard with tall growing shady plants on border. जो आपका पूरा ऑर्चार्ड है उसको ज़्यादा तापमान से बचाने के लिए शेडी प्लांट जो भी हैं उनसे पूरे ऑर्चार्ड को चारों तरफ से कवर करके रखो, जिससे गर्म हवाएँ ना बहें। इसके अलावा follow sod culture. Sod culture होता है ग्रास को उगाना, नीचे कुछ ना कुछ कह लो कि ज़मीन को कवर क्रॉप के रूप में कवर उगाना, तो उस ग्रास को उगाना सोड कल्चर, ठीक है। इसके अलावा मल्चिंग विद पैडी स्ट्रॉ, यानी कि जो ज़मीन है उसको आ, किसी भी तरीके से कवर करके रखना है कि वो सीधी नंगी ना रहे, जिससे कि सोयल जो है वो ज़्यादा गर्म ना हो, जिससे फ्लक्स का निर्माण ना हो, ठीक है। तो आप इसमें मल्चिंग भी कर सकते हो पैडी स्ट्रा से, जो इसकी पैडी स्ट्रा है उससे, ठीक है, धान की भूसे से। इसके अलावा pre harvest dipping of fruit in calcium chloride at two percent solution. Pre harvest मतलब हार्वेस्टिंग से पहले अगर अपने फलों को कैल्शियम क्लोराइड के दो परसेंट सॉल्यूशन से डिप कर देते हैं, उनके अंदर डुबो देते हैं थोड़ी देर, तो ये समस्या नहीं आती। इसके अलावा harvest fruit at three upon four maturity stage as full mature fruit. पूरी पकने की तुलना में, पूरी तरह से मैच्योर होने की तुलना में थ्री बटा फोर, जब पूरा फल पक गया है, थ्री बटा फोर पका है, तब उसको हार्वेस्ट कर लेना चाहिए। पकने के थोड़ा सा पहले ही हार्वेस्ट कर लेना चाहिए। Post harvest dipping of fruit in 500 ppm ethephon. इसके अलावा तोड़ाई के बाद फलों को 500 ppm इथेफोन से अगर ट्रीट किया जाता है तो भी ये समस्या कम होती है। Soft nose next physiological disorder है। Physiological disorder caused by calcium deficiency causing breakdown of flesh toward the apex of the fruit before ripening. मतलब जैसे जैसे फल पकता जा रहा है उससे पहले जो फ्लैश होती है, अंदर वाला गुद्दा होता है, ठीक है, वो टूट जाती है। और जो अपेक्स की साइड, अपेक्स मतलब जो टिप होती है, ठीक है, आम की नोज कह लो, जो तीखा भाग होता है ना, जहाँ पे black tip होता है, मैंने कहा था टिप होती है, वहीं पे सॉफ्ट हो जाती है, वो गलना स्टार्ट हो जाती है एक तरीके से अंदर से, उसके अंदर वाले टिश्यू फ्लैक्स जो फ्लैश है उसके टूटने स्टार्ट हो जाते हैं, जैसा पिक्चर में शो हो रहा होगा, ठीक है, वहाँ से टिप वाले भाग से वो सॉफ्ट हो जाती है, तो इसी को सॉफ्ट नोज कहते हैं। और कैल्शियम डेफिशिएंसी के कारण ये होता है। नेक्स्ट है क्लस्टरिंग, झुमका। Clustering of fruit without growing at the tip of the panicle caused by adverse weather, low temperature during February March. Clustering of fruit without grow, uh, growth at the tip of the panicles, मतलब ग्रोथ न होना और ज़्यादा ग्रोथ न होके पैनिकल के जो टिप होता है वहाँ पे एक छोटे से गुच्छे के रूप में Fruits का बन जाना, पैनिकल का बन जाना, ये कारण हो सकता है लो टेम्परेचर के कारण, मतलब एडवर्स क्लाइमेटिक कंडीशन के कारण। फरवरी मार्च के अंदर भी अगर टेम्परेचर ज़्यादा कम रहता है तो उस समय ये समस्या बन जाती है। और मोस्ट ऑफ फ्रूट ड्रॉप, ज़्यादातर जो भी फल लगते हैं वो ड्रॉप हो जाते हैं, मतलब सेट नहीं होते और श्रिवल या फिर सिकुड़ जाते हैं, इकट सिकुड़ जाना, ठीक है। इसके अलावा अबोर्टेड एम्ब्रियोज, या फिर अबॉर्शन हो जाता है ऐसे फलों के अंदर तो वो गिर जाते हैं, मतलब कहने का मतलब फ्रूट ड्रॉप हो जाता है, ऐसे फल ज़्यादातर सेट नहीं होते। फिर नेक्स्ट है इंसेक्ट पेस्ट, मैंगो हॉपर और जैसिड, ठीक है, एमेटोइड स्पीसीज है। मैंगो हॉपर काफ़ी सीरियस इंसेक्ट है इसका। Both adult and nymph suck the sap from tender shoot, leaves, inflorescence and panicles. जो इन्फ्लोरेसेंस है, पैनिकल्स हैं, जहाँ कच्ची शाखाएं हैं, उनसे जो इसका एडल्ट होता है, जहाँ निम्फ होता है, वो रस चूस के उसको नुकसान पहुंचाता है। पैनिकल्स, इसके बाद जो फ्लो इन्फ्लोरेसेंस होता है, जहाँ पैनिकल होता है, वो ड्राई हो जाता है, सूखना स्टार्ट हो जाता है, जब सूख जाता है। Hopper secrete honey dew on which sooty mould grow on the leaves and panicles. जो हॉपर होता है एक चिपचिपा हनी जैसा लेटेक्स कह लो, शहद जैसा एक चिपचिपा सा द्रव स्रावित करता है पौधे की ग्रोविंग पॉइंट्स के अंदर, ठीक है, पत्तियों के ऊपर और पैनिकल्स के ऊपर, सॉरी लीव्स और पैनिकल्स के ऊपर, ठीक है, जो इस पे कि बाद में शूटी मोल्ड ग्रोथ करना स्टार्ट कर देती है, एक फंगस ग्रोथ करना स्टार्ट कर देती है, ठीक है, उस चिपचिपी जगह पे। कंट्रोल है इसका spray carbaryl seven zero point zero five percent का, या फिर ये कह लो कि टू ग्राम पर लीटर का घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए। इसके अलावा monocrotophos zero point zero four percent या फिर phosphamidon dimecron zero point zero five percent at the time of panicle emergence, जब पैनिकल निकलते हैं उसी समय, and again at pea stage of the fruit, जब पी स्टेज होती है, मटर जैसे दाने जितना फल बन चुका होता है, उस समय इनको रिपीट करना चाहिए। एक तो पैनिकल जब निकला और जब मटर जितने फल बन गए उस समय इसका छिड़काव करना चाहिए। इसके अलावा मिलीबग, ड्रोसिचा मैंजीफेरी, ठीक है, मेजर पेस्ट ऑफ मैंगो, ये भी एक इंसेक्ट, मेजर इंसेक्ट है। दे सक सैप, जो पौधे के जो भाग होते हैं, कोमल भाग, वहाँ से सैप जो रस होता है उसको सक करते हैं, चूसते हैं। Affected plant part dries up, जो भी प्रभावित पौधे का भाग होता है जहाँ पे भी इसका अटैक होता है वो सूखना स्टार्ट कर देता है। And also cause immature fruit drops, और जो भी फल लगे हुए होते हैं पौधे के अंदर, कच्चे फल होते हैं, वो गिरना स्टार्ट हो जाते हैं इसके कारण। मिलीबग बहुत ही खतरनाक चीज़ है और ज़्यादातर पौधों के ऊपर अटैक करती है, वही सेम ही है, ठीक है। कंट्रोल है dig the soil around the mango trunk during hot summer and clean the weeds and other grasses after monsoon. जो चारों तरफ की ज़मीन होती है, तने के चारों तरफ की, उसको गर्मियों के अंदर खुदाई करनी चाहिए। इसके अलावा जो खरपतवार हैं, घासेज हैं, कोई भी घास है, उनको मानसून के बाद जस्ट बाद निकाल देना चाहिए, ठीक है, खाली रखना चाहिए ऑर्चार्ड। उसका do banding on trunk in the month of November December with slippery band of alkathene sheet 400 gauge और sticky band of grease and coal tar in the ratio of one अनुपात टू। एक जो पौधे का तना होता है, मेन ट्रंक होता है, वहाँ पे जहाँ तो एक स्लिपरी बैंड, जहाँ कह लो कि एक शीट, पॉलीथीन की शीट जैसी शीट होती है, जो कि एक जहाँ तो स्टिकी हो, चिपचिपी हो, या फिर एल्काथीन की हो, ठीक है, दोनों ही इंसेक्ट के लिए आ, मारने का काम करती हैं। जो चिपचिपी होती है वहाँ पे तो इंसेक्ट चिपक जाता है और ऊपर नहीं जा पाता, उससे ऊपर नहीं जाता, पेड़ के ऊपर नहीं चढ़ता, वहीं तक रह जाता है। क्योंकि ये जो कैरी होता है ये उड़ के नहीं आता, ज़्यादातर जो चींटियाँ होती हैं वो ही इसको कैरी करती हैं, ऊपर तक लेके जाती हैं, ठीक है, या फिर ये खुद चढ़ के जाता है। इतना ही काम होता है इसमें, क्योंकि ये एक लेटेक्स कह लो, एक शहद जैसा मीठा द्रव स्रावित करता है, जो चींटियाँ जिसको खाने के लिए आती हैं और इसको एक जगह से दूसरी जगह तक, दूसरी शाखा तक पहुंचाती जाती हैं, ठीक है, इस इंसेक्ट को फैलाती जाती हैं। तो जो बैंड बनाया जाता है वो लगभग 30 से 45 सेंटीमीटर चौड़ा होना चाहिए, जो जैसे आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, ठीक है, 30 से 40 सेंटीमीटर चौड़ा होना चाहिए और 30 से 40 centimetre above the ground level, और ज़मीन से लगभग 30 से 40 सेंटीमीटर ऊंचाई तक लगाया जाता है, मतलब ऊंचाई के बाद लगाया जाता है, और चौड़ाई 30 से 45 सेंटीमीटर की। ऊपर एक बैंड लगा देते हैं, ठीक है, प्लास्टिक की चारों तरफ प्लास्टिक की शीट लपेट देते हैं तने के चारों तरफ की, उस बैंड के ऊपर कोई चीज़ नहीं चढ़ पाती, वो स्टिकी होता है, उसमें ग्रीस कह लो, कोल्टार कह लो, दोनों चीज़ें मिलाकर एक लेप लगा दिया जाता है कि उसके ऊपर ना चढ़े और वहीं पे चिपक जाए वो चीज़ जो ऊपर चढ़ने की कोशिश करे, जो भी इंसेक्ट, ठीक है। इसके अलावा स्प्रे कार्बेरिल 0.2% या फिर मोनोक्रोटोफॉस 0.4% का आप छिड़काव भी कर सकते हो। ज़्यादा प्रभावी नहीं है कोई भी इंसेक्टिसाइड का स्प्रे इसके लिए। इसके लिए तो मेन जो आप इसको बचा सकते हो उतना ही ज़रूरी है। Fruit flies, Dacus dorsalis, the maggot feed on pulp and converting converts into uh, into a off smelling rotten semi liquid. तो मैंगो जो मैगट है ये पल्प के ऊपर, पल्प को खाती है, जैसे पिक्चर में शो दिखाई दे रही होगी मैगट कैसी होती है, ठीक है, एक ठाटिए की तरह है, ठीक है, दिखने में थोड़ी सी और थोड़ी सी छोटी होती है उससे। और ये वाली जो है जो फल की पल्प को खाती है और उसको एक सेमी लिक्विड कह लो, पतला सा द्रव के रूप में कन्वर्ट कर देती है, मतलब वहाँ से पंचर करके फ्रूट को उसमें से लेटेक्स कह लो कि निकलना स्टार्ट हो जाता है, जूस सा निकलना स्टार्ट हो जाता है। Flies after mating the lays eggs in cluster 150 to 200 under the skin in the fruit just before the ripening. जब पकने वाला होता है फल उससे थोड़ा सा पहले इसकी जो फ्लाइज होती हैं उड़ने वाली, ठीक है, स्टेज, वहाँ वो 150 से लगभग 200 अंडे उसकी स्किन के अंदर दे देती है, फल के अंदर, ठीक है। तो याद रखना, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि फ्रूट फ्लाई कितने अंडे देती है, 150 से 200 अंडे दे देती है स्किन के अंदर। After two to three days maggots hatch out, उसके अंदर से मैगेट निकलती है और उसके अंदर जो पल्प होती है उसको खा जाती है, फल के अंदर की पल्प को भी खा जाती है। Collect and destroy fallen fruits, control तो यही है कि जो भी फल नीचे गिरा हुआ है, लग रहा है कि इससे प्रभावित है, उसको डिस्ट्रॉय कर दो, ठीक है। इसके अलावा स्प्रे कार्बेरिल 0.2% और जहाँ फिर इसके साथ में 0.1% मोलासिस और कार्बेरिल का दोनों का घोल बना के इसका छिड़काव करना चाहिए जब प्री ओविपरेशन स्टेज होती है, जब मतलब वो अंडे देने वाली उसकी कंडीशन आने वाली होती है उस एडल्ट की उसके, ठीक है, फ्लाइज की। Hang hanging traps hundred M L emulsion of methyl eugenol ten point one percent का। इसके अलावा जो फिरोमेन ट्रैप्स होते हैं सौ एम एल इमल्शन के, जिसमें मिथाइल यूजेनॉल का one point ten point one percent का एक गोल बनाकर उसको लटकाने चाहिए कि भाई उसके अंदर फ्लाइज अट्रैक्ट हो और गिर जाए, उसके अंदर कैद हो जाए। इसके अलावा spray malathion zero point one percent from April June in the mango orchard, April से लेकर जून तक मैं मेलाथियोन का 0.1% का छिड़काव भी काफ़ी प्रभावी है, ठीक है। इसके अलावा स्टोन और नट विविल, क्रिप्टोरेंचस मैंजीफेरी या फिर क्रिप्टोरेंचस ग्रेविस, ये स्टोन नट और स्टो नट विविल इसको कहते हैं, ठीक है, स्टोन विविल। इसके लिए वैसे तो वेपर हीट ट्रीटमेंट मैंने बताया था, वेपर हीट ट्रीटमेंट किया जाता है, ठीक है, याद रखना इसके लिए किया जाता है। More common in South India, more common ये समस्या है इसकी साउथ इंडिया के अंदर देखने को मिलती है। The grub and adult feed on both the pulp and cotyledon on the fruit. जो गर्भ होती है, जो एडल्ट होता है, वो उसकी जो कोटिलेडॉन होता है, जहाँ पल्प होती है फ्रूट के अंदर से, कोटिलेडॉन मतलब गुठली, उस दोनों को खाकर नुकसान पहुंचाते हैं, दोनों के ऊपर अटैक करते हैं। The egg are laid in partially developed fruit, जो पार्शली अभी कच्चा होता है, जहाँ कह लो कि थोड़ा सा पका हुआ होता है, उसी समय ये फल के अंदर अंडे दे देती हैं और अंदर से ही बीज को खा जाती हैं। ये बाहर दिखाई नहीं देती, कई बार तो ये बाहर निकलती ही नहीं है, अंदर अंदर से पूरे कोटिलेडॉन को खा जाती हैं। कंट्रोल है adopt phytosanitary measures in the orchard, मतलब पूरा क्लीन कल्टीवेशन, एक तरीके से खरपतवार रहित होना चाहिए पूरा का पूरा, जैसे भी आप सफाई रख सकते हो जितनी ऑर्चार्ड के अंदर उतना रखो। इसके अलावा wash the infected bark with kerosene emulsion, जो पौधे की शाल है, ठीक है, उसको भी केरोसिन से जो गोल बना के उससे उसको दो कि ऊपर कहीं उसके अंदर ना हो। इसके अलावा apply diazinon zero point zero percent a trunk spray, जो तना है उसके ऊपर डायजिनोन का 0.05% का स्प्रे भी आप कर सकते हो। इसके अलावा spray malathion 0.1% plus aldrin 0.0 शायद जीरो पॉइंट जीरो फाइव होना चाहिए, ठीक है, percent forty five days after flowering and repeat the spray thrice at thirty days interval. तीस दिनों के अंतराल पर तीन बार ये छिड़काव करना चाहिए इन दोनों के मिक्सचर का, एल्ड्रीन और मेलाथियोन का, ठीक है, पैंतालीस दिनों आफ्टर फ्लोवरिंग, फ्लोवरिंग के पहले, ठीक है, सॉरी बाद में, फ्लोवरिंग के बाद में। उसके बाद है mango disease, powdery mildew, Oidium mangiferae. Incidence of powdery mildew during February March to even early due to favourable temperature and humidity. Powdery mildew का जो इंसिडेंस होता है फरवरी मार्च या फिर इससे भी ज़्यादा पहले हो सकता है अगर उसको फेवरेबल एनवायरनमेंट मिलता है तो, ह्यूमिडिटी भी मिलती है तो, ठीक है। The flower newly set fruits में entirely covered by white powdery moss. जैसे कि पाउडरी मिल्ड्यू आप सारों ने पढ़ा हुआ है। पाउडरी मिल्ड्यू में क्या होता है कि पूरे के पूरे पौधे के ऊपर एक पाउडर जैसी फॉर्म या पाउडर जैसा चीज़ दिखाई देती है, पूरा का पूरा पौधा वाइट कलर का हो जाता है, ठीक है। तो इसके जो फ्रूट होते हैं जो वो भी या फिर जो फ्लावर्स होते हैं वो इससे कवर हो जाते हैं वाइट कलर के मॉस एक कवर से। इसके बाद spray the plant with wettable sulphur, इसका कंट्रोल है कि जो भी आपका प्लांट है उसके ऊपर वेटेबल सल्फर का 0.2% का या फिर कैराथेन 0.1% का या फिर बावास्टीन 0.1% at the interval of 10 days. इसके अलावा जो भी ये पेस्ट फंजीसाइड है, सॉरी, जैसे सल्फर है इसका छिड़काव या फिर कैराथेन का कर सकते हो या फिर बावास्टीन का 10 दिनों के अंतराल पर छिड़काव करना चाहिए, ठीक है, फंजीसाइड्स का। इसके अलावा एंथ्रेक्नोस कोलेटोट्राइकम ग्लोस्पोरिडिस के कारण होता है, मेन दो ही इसमें बीमारियां वैसे, एंथ्रेक्नोज सेकंड है, ठीक है। ये भी सीरियस है जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, ज़्यादा हाई रेनफॉल जहाँ पे होता है और टेम्परेचर लगभग 24 से 32 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहता है, उस समय ये सीरियस होती है, ये बीमारी सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। The causal fungus produce leaf spots, blossom blight, wither tip, twig blight and fruit rot symptoms. मतलब फलों का गलना, जो विदर टिप जो टिप होती है उसका गलना, पत्तियों का टिप होती है उनका गलना, ब्लॉसम जो होते हैं उनके अंदर ब्लाइट आ जाना फूलों के अंदर, जब पत्तियों के ऊपर धब्बे दिखाई देना, ये काफ़ी सिम्टम इसके अंदर शो होते हैं, दिखाई देते हैं। जैसे अभी पिक्चर में भी आपको दिखाई दे रहे होंगे, आम या फ्रूट है उसके ऊपर भी पत्तियों के अंदर भी छोटे छोटे धब्बे दिखाई देते हैं। Young fruit develop black spots, shrivelled and drop off. जो पके हुए कह लो या फल जो बने हुए फल होते हैं वो काले उस पर धब्बे बन जाते हैं और वो सिकुड़ना स्टार्ट कर देते हैं और गिर जाते हैं, ठीक है। कंट्रोल है pruning, prune dead dried twigs and destroy them by burning. जो भी सूखी हुई शाखा है जहाँ मरी हुई शाखा है उसको आ, काट के उसको जला देना चाहिए। इसके अलावा स्प्रे बोर्डोक्स मिक्सचर थ्री अनुपात थ्री अनुपात थ्री फिफ्टी और या फिर ब्लाइटॉक्स जीरो पॉइंट थ्री परसेंट और Bavistin zero point one percent in the month of February, April and September. मतलब फरवरी में, अप्रैल में और सितंबर के अंदर बोर्डोक्स मिक्सचर का या फिर ब्लाइटॉक्स का या फिर बावास्टीन का छिड़काव करना चाहिए, ठीक है। Affected fruit should be dipped in hot water. जो भी अफेक्टेड फ्रूट है उसे हॉट वाटर के अंदर यानी कि इक्यावन डिग्री सेल्सियस के अंदर पंद्रह मिनट तक डुबो के रखने के बाद उसको स्टोर करना चाहिए। जो भी फल आपने तोड़ा, आपको लग रहा है कि इसके अंदर इंसिडेंस होगा, तो उसको पहले पंद्रह इक्यावन डिग्री सेल्सियस का तापमान, जो गर्म तापमान का पानी है उसके अंदर पंद्रह मिनट तक डुबो, उसके बाद उसको स्टोर करो। Thank you.